स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे channel science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो CameraTuesday में। आज हम लोग बात करेंगे कि नया camera अनाउंसमेंट के बारे में, Kinefinity MAVO Edge 8K के बारे में। तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए, Kinefinity एक छोटी सी camera कंपनी है, जिसे आप कह सकते हो इंडिपेंडेंट camera कंपनी है। वो धीरे धीरे बड़ा होने की कोशिश कर रहा है। तो ये उनका सबसे नया ऑफरिंग है। ये ऑफरिंग का नाम है, मेन फ़ायदा है कि ये फुल फ्रेम सिनेमा camera दे रहा है। अब धीरे धीरे सिनेमा इंडस्ट्री सुपर 35 यानी कि जो APS-C size का होता है उससे बढ़ के 35 पे जा रही है, और जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो उससे भी ऊपर चले जा रहे हैं, जैसे कि 65 मिलीमीटर <clears throat> जैसे आपका आरी का सीरीज़ में जो आता है। तो हिसाब यही बन रहा है कि अब लोग क्रॉप सेंसर से उतना एंजॉय नहीं कर रहे हैं, फुल फ्रेम में जाना सबको अब अच्छा लग रहा है। तो Kinefinity का ऑफरिंग में यही खास बात है कि ये एट के देंगे और फुल फ्रेम में देंगे, क्योंकि आप समझ लीजिए कि ट्वेल्व के आपको क्रॉप में तो अभी मिल जाता ब्लैक मैजिक में, लेकिन फुल फ्रेम में नहीं मिलता, और जिनको डेप्थ ऑफ फील्ड चाहिए फुल फ्रेम का वो आप रेप्लिकेट नहीं कर सकते हैं। <clears throat> तो ये Mavo Edge जो है इसमें एट के सिक्सटी फ्रेम पर सेकंड तक आप जा सकते हैं, कुछ कुछ मोड में उससे भी ऊपर जा सकते हैं, और ट्वेल्व बिट तक जा सकते हैं। अब आपको लगेगा ट्वेल्व बिट सिक्सटीन सेवनटीन क्यों नहीं दे रहा है? बात ये समझिए, बिट डेप्थ में एक होता है जिसे कहते हैं पॉइंट ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न, यानी कि एट बिट जो होता है, जो हम लोग नॉर्मली देखते हैं, वो काफ़ी कंप्रेस रहता है। एट से टेन में जाएंगे, बम बम नाइन्टी नाइन परसेंट समस्या सॉल्व हो चुका है सब बम में। एच डी आर वीडियो को जो मास्टर किया जाता है वो भी जनरली टेन बिट में ही रहता है। फिर अब बात करते हैं टेन से ऊपर जाने लगते हैं, इलेवन ट्वेल्व, इलेवन कोई करेगा नहीं, ट्वेल्व ही जाएंगे। तो ट्वेल्व बहुत से बहुत बहुत ज़्यादा है उसमें डेटा, मतलब अब आप कहने को और डेटा दे सकते हैं, लेकिन उसका जो मतलब फील आएगा वो बहुत कम हो जाएगा। मतलब आपको ऐसे करके देखेंगे तो भी आपको नहीं समझ आएगा कि इसमें कौ-, कौन सा दिखा रहा है, बहुत मतलब जो डिफरेंस होता है वो बस बहुत कम हो जाता है। इसीलिए ट्वेल्व बिट बहुत है, टेन बिट काफ़ी है, ट्वेल्व बिट अब आप भरपूर लीजिए, अब मतलब आपको बिट डेप्थ से कोई दिक्कत नहीं होता। इसीलिए भले सुनने में लगा सिक्सटीन क्यों नहीं, ट्वेल्व बिट बहुत है, बहुत है, काफ़ी है। और ये इसमें सोनी जैसा एक काम किया गया है, इसमें इनबिल्ट एनडी फिल्टर है, जो कि बता रहे हैं वीडियो इंडस्ट्री में एनडी फिल्टर का खूब डिमांड पड़ता है। अब वहाँ पे ये लोग कर दे रहे हैं कि camera के सेंसर के ऊपर ही एनडी फिल्टर लगाया, जैसे सोनी करता है इलेक्ट्रॉनिक वेरिएबल एनडी फिल्टर, वो भी यही नोट किया है। और इसमें खूब सारा लेंस माउंट का ऑप्शन है, अगर आप चाहें तो Kinefinity के माउंट के ऊपर आप सोनी का ई माउंट पोत सकते हैं, फिर सोनी का लेंस लगाइए, आप कैनन का माउंट लगा सकते हैं, फिर उसमें कैनन का लेंस पोतिए, फिर नाइकॉन का लगाइए, नाइकॉन का पोतिए, आपको जो करना कीजिए, मतलब इस माउंट के ऊपर माउंट लगा के आपको जो करना कीजिए। तो बहुत सारा ऑप्शन है, इसीलिए मतलब ये काफ़ी Exciting camera तौर पे है। अब बात करते हैं इसको Exciting क्यों इतना माना जा रहा है कि मतलब हमको काफ़ी रिक्वेस्ट आया इसको बनाने का, और काफ़ी सारा वीडियो में देख रहा हूँ लोग एक्साइटेड हैं। इसमें प्रो रेज है। प्रो रेज समझिए, एक आप जो भी वीडियो देखते हैं वो सब जनरली कंप्रेस करके आपको दिया जाता है। जैसे आप मेरा यही वीडियो देख रहे हैं, ये दबा के कंप्रेस किया गया है, फिर उसको यूट्यूब और दबा के कंप्रेस किया है, तब आपके स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है। तो ये सब कंप्रेशन ठीक है डिलीवरी के लिए, लेकिन रिकॉर्डिंग के लिए ये सब एकदम बुरा बात होता है। रिकॉर्डिंग आप कभी भी कंप्रेस फॉर्मेट में नहीं करते। रिकॉर्डिंग जितना मोटा पाइप आ सकता है बम बम। फिर एडिटिंग सॉफ्टवेयर आपका जो है, चाहे वो दाविंची रिजॉल्व हो चाहे प्रीमियर प्रो हो, ये सब छेड़खानी करें बम्बा, लेकिन आप उससे पहले छेड़खानी नहीं करना चाहेंगे। तो इसीलिए लोग बहुत जगह पे आप लोग देखते होंगे फुटेज रिकॉर्ड हो भी गया तो उसमें एक स्टेज डाला जाता है जिसे कहते हैं ट्रांसकोडिंग स्टेज। मतलब एक तिगड़म वाला अगर कोई फॉर्मेट है उसको लेके ऐसा फॉर्मेट में बदल दो जो फॉर्मेट को आप आसानी से एडिट कर सको, आसानी से उसमें सारा काम हो सके, डेटा लॉस एकदम कम से कम रहे। तो ये एक स्टेप होता है। अब अगर आप समझते हैं प्रोडक्शन को, वीडियो प्रोडक्शन को, तो एक चीज़ आपको पता होगा, समय का वैल्यू है, आप फ्री का ठल्ले नहीं बैठे रह सकते। तो यहाँ पे ट्रांसकोडिंग से लोग बचना चाहते हैं। तो कई बार आप लोग देखते होंगे लोग एक्सटर्नल रिकॉर्डर इस्तेमाल करें, क्यों? उसमें कुछ एक्स्ट्रा फीचर है? नहीं, सिर्फ एक फीचर, फॉर्मेट वो आपको सुधार देता है। तो ये लोग सबसे ऊपर चले गए। प्रोरेस जो कि एप्पल का बनाया हुआ फॉर्मेट है, बहुत बटर जैसा एडिटिंग होता है, उसमें भी एक स्टेप ऊपर चल गया। प्रोरेस रॉ दे दे रहे हैं जो कि आपको 12 बिट का पूरा देता है। आपको वाइट बैलेंस आप बाद में चेंज करें, जैसे आपका camera का इमेज में स्टिल्स में रॉ जैसा फंक्शन आता है वो आपको वीडियो फाइल में मिलेगा, अनकम्प्रेस्ड रहता है। मतलब ऐसा नहीं कि एकदम रॉ रॉ अनटच्ड अनकम्प्रेस्ड है, लेकिन इतना आ, मतलब एडिटिंग के टाइम में आपको ट्रांसकोडिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका प्ले हेड परफॉर्मेंस बम बम आएगा। हर मामले में ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। सिर्फ लोग इसी बात के लिए बोलेंगे चुपचाप से पैसा मेरा लो, हमको camera दो, कि हमको ProRes raw direct camera से, मतलब camera से कार्ड निकाले, लगाए कंप्यूटर में, सीधे एडिटिंग करना है, दिमाग नहीं लगाना ट्रांसकोडिंग में। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, जिनको मतलब तुरंत देना है कि मतलब वीडियो अभी शूट किया, रात तक मुझे वीडियो दे देने का कोशिश करना चाहते हैं, उनके लिए ये बहुत ज़रूरी होता है। तो ये बहुत अच्छी बात है। दूसरा, मीडिया बहुत महंगा होता है। जैसे जैसे आप रेजोल्यूशन बढ़ाते जाते हैं, आपका जो पाइप है, और प्लस आप चाह रहे हो अनकम्प्रेस मिले, प्लस आप चाह रहे हो 12 बिट का पाइप आए, वो पाइप मोटा हो जाता है। पाइप मोटा होने का मतलब क्या होता है, एमबीपीएस आपका बढ़ते चला जाता है। तो एमबीपीएस एसडी कार्ड का तो बहुत कम होता है, 90 एमबीपीएस का नॉर्मल आता है। यूएचएस 2 अगर आप ले लेते हैं तो आप रोग आके 300 तक जा सकते हैं, वो भी काफ़ी कम होता है। ये सब इतना ऊपर तक चला जाता है कि इसको 600 एमबीपीएस चाहिए, यानी कि सेटा 3 जो आपका हार्ड ड्राइव होता है कंप्यूटर में लगने वाला, वो वाला चाहिए सेटा 3 जो 600 एमबीपीएस पे चलता है, जिस पर रेड चलता है। तो ठीक है, लेकिन बात ये होता है कि वो ऑलमोस्ट समझ रहे एकदम ब्रेकिंग पॉइंट पे। रेड का अपना प्रोप्राइटरी फॉर्मेट है जो रेड फॉर्मेट कहा जाता है, वो ऐसा ये नहीं नहीं है प्रो रेस दे रहे, तो ये डिमांड नहीं कर सकते कि भैया आप ऐसा करो कि 600 के अंदर अट सके। तो क्या किया जाए, तो इन्होंने पाइप को मोटा कर दिया, सेटा की जगह पे सेटा का बड़ा भाई को लगा दिए NVMe। अब NVMe बहुत बम बम चीज़ होता है, जिसको आप लोग, जो लोग आप लोग में से कंप्यूटर में इंटरेस्ट है उनको बताओगे, NVMe तीन Gbps तक जा सकता है। और ये NVMe का कैडी आपको बेचेंगे, या आप चाहें तो पूरा का पूरा कैसेट ही खरीद सकते हैं सर, मतलब जिसमें NVMe SSD पहले से लगा हुआ है, और दो देते हैं, मतलब वो इतना छोटा है कि दो तो फिट कर सकते हैं। तो इससे फ़ायदा क्या होता है, इससे फ़ायदा होता है कि आप आराम से ऐसा कर सकते हैं कि आपने इसमें शूटिंग किया कोई चीज़ का, कार्ड निकाले, दोनों कार्ड को दो अलग जगह पे दीजिए, एक में बैकअप बन रहा है, दूसरे में मतलब उसको सर्वर में अपलोड किया जाता है। जैसे कोई भी पिक्चर का शूट देखते हैं वो सबका तुरंत ऑफलाइन बैकअप बनाया जाता है, तुरंत, मतलब शूट करने एडिटर के पास नहीं जाएगा, किसी के पास नहीं जाएगा, शांति से एक बंदा का काम होता है जिसमें टेक्निकल आर्टिस्ट करना लीजिए उसको, उसका काम है इसका बैकअप के ऊपर बैकअप बनाओ, उसका बैकअप के ऊपर बैकअप बनाओ, और इतने बैकअप बनाए जाते हैं कि मतलब एक बंदा गाड़ी लेके दूसरे डायरेक्शन में जाएगा, दूसरा दूसरे लगाएगा, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि वो फाइल डिलीट हो जाए एक्सीडेंट, क्योंकि बहुत सारा शूटिंग में रीशूट नहीं कर सकते, खास करके एक्शन सीन्स में जहाँ पे अगर आप कोई प्रैक्टिकल इफेक्ट इस्तेमाल कर रहे थे उसे दोबारा करने में बहुत खर्चा होगा, तो बैकअप पे बैकअप किया जाता है। और इसीलिए रेड से काफ़ी लोगों को यही समस्या है, रेड में बैकअप का ऑप्शन ही नहीं है और वो मैगजीन कई बार ख़राब होता है, कई बार डैमेज होता है, तभी रेड के साइट में दिया हुआ है कि डेटा रिकवरी करते हैं, वो आपको ज़रूरत नहीं पड़ना चाहिए। डेटा रिकवरी से बचने का एक ही ऑप्शन होता है, रिडंडेंट रखिए। ये दो ठो हम देते रहे, कोई टेंशन नहीं। और प्लस ये सब इतना हाई स्पीड, अ, मतलब पी सी आई एक्सप्रेस पे चलता है कि आप आराम से इसको निकालें, तीन जी बी पी एस पे आप इसको अपने कंप्यूटर में डंप कर सकते हैं। अगर आपके कंप्यूटर में बहुत बड़ा रेड अरे है या बहुत बड़ा मतलब, अ, एस एस डी है, एस एस डी का छोटा सा ही अगर आप रेड लगा लेते हैं, आप आराम से फाइल बैकअप कर सकते हैं, तुरंत बैकअप हो जाएगा। तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और रहा बात की उससे आपको क्या लेना, ये सस्ता होता है, ये ज़्यादा परफॉर्मेंस देता है, सस्ता होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये करोड़ों में बिकता है। एन वी एम ई सब लैपटॉप में लगता है, एन वी एम ई अब डेस्कटॉप में एकदम कंपलसरी हो गया है, एन वी एम ई सर्वर्स में लगने लगे, तो समझ लीजिए वो एक लाखों करोड़ों पीस में बिक रहा है, तो उसका दाम ऑब्वियसली कम होगा कंपेयर टू, अ, जैसे सी फास्ट कार्ड है, compare to C fast express card है, तो वो सब के कंपेयर में पर जी बी देखिएगा कि पर जी बी के लिए आपको कितना, अ, रुपया देना पड़ रहा है, उस मामले में ये बहुत अच्छी बात है। तो समझिए आपका पहला फॉर्मेट में तो आपका समस्या खत्म कर दिया कि ठीक है, कार्ड निकाले, सीधे एडिटर में डाले, काम खत्म, को ट्रांसकोडिंग नहीं करना है, झंझट नहीं लेना है। प्लस दो ठो है तो ताकि गलती से भी मान लीजिए आपका एन वी एम ई कभी उड़ गया, होता है हर चीज़ कभी ना कभी उड़ता है, इसीलिए सर्वर में तीन चार हार्ड ड्राइव का बैकअप लगाया रहता है और कभी कभी तो पूरा सर्वर को ही बैकअप करके रखा जाता है। तो समझ लीजिए कि उड़ सकता है, आपके पास दो दो था, कोई टेंशन नहीं है, और अगर दो होने के बाद भी उड़ा है तो आपकी गलती है। तो वही समझ लीजिए आप आराम से एक ठो को निकाल के एडिटिंग करना शुरू करिए, दूसरा को साइड में बैकअप में इंडिपेंडेंट कंप्यूटर में, कि वो कंप्यूटर बुम भी हो जाए तो आपका कोई दिक्कत ना हो। तो ये बहुत अच्छी बात है कि ये N V M E M dot two S S D इस्तेमाल कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। और प्लस डुअल I S O भी दे दिए हैं। डुअल I S O का मतलब वही होता है कि आप एक है जो हाईलाइट को अच्छे से मैनेज करेगा, दूसरा है जो लो लाइट में अच्छा परफॉर्मेंस देगा। तो ये भी एक अच्छा इक्विपमेंट है। तो बहुत Exciting Features हैं इसमें कि एट के दे रहा है जो आप यूज़ कर सकते हैं बिना ओवर हीटिंग, बिना ये सब के नौटंकी के, प्लस ऐसे फॉर्मेट में जो इसको आप एडिट कर सकते हैं। कैनन का फॉर्मेट बहुत ही ख़राब है रॉ के मामले में, उससे बेटर आपको रेड ब्लैक मैजिक का मिलेगा। अब ब्लैक मैजिक का क्यों फॉर्मेट अच्छा है? क्योंकि ब्लैक मैजिक के पास खुद का सॉफ्टवेयर है, डाविंची रिजॉल्व ब्लैक मैजिक का आ, सब ऑर्गेनाइजेशन बन चुका है, तो ऑब्वियसली वो लोग अपना मतलब समझ एक दूसरे के साथ इंटीग्रेशन अच्छा से करके रखे हुए हैं। ये इंटीग्रेशन जैसे एप्पल करता है हर चीज़ में, वैसे ब्लैक मैजिक कर सकता है। तो ये लोग नहीं कर सकते उतना बड़ा, इनके पास कोई सॉफ्टवेयर नहीं, कैनन के पास भी नहीं है, लेकिन कैनन बोल रहा नहीं हमारा अपना रॉ है, आ, वो रॉ को आप इस्तेमाल करो, उसके लिए हम कोड पैक रिलीज़ करवाएंगे तभी होगा आपके पास। ये लोग बोल रहे हैं हमको उतना हुआ नहीं करना है, शांति से प्रोरेस रॉ लीजिए, खुश रहिए। तो ये बहुत अच्छी बात है, यानी कि आप ये लेंगे, ऐसा नहीं हो कि अरे इसके लिए वेट करो सॉफ्टवेयर में जब अपडेट आएगा तब करेंगे। एन वी एम ई है, मतलब आपको टेराबाइट में खरीद सकते हैं, दो टेराबाइट चार टेराबाइट जितना चाहे खरीद सकते हैं। डुअल I S O तो परफॉर्मेंस के मामले में भी दिक्कत नहीं होगा। अब बात करते हैं इसमें Features भी दबा के डाला गया, मतलब ये समझिए तीसरा या चौथा camera के तौर पे मान लीजिए इसे कहा जाएगा मावो का, Kinefinity का, तो Kinefinity सीख रहा है और Kinefinity ये एक नई अपकमिंग कंपनी है, तो नई अपकमिंग कंपनी में आपको कई बार मिलेगा कि वो लोगों का फीडबैक सुनते हैं कि अच्छा लोग चाहते क्या हैं, क्योंकि ये बड़ी कंपनी नहीं है, क्योंकि बहुत लोग भले मान लीजिए कभी ख़राब नहीं होता, लेकिन बहुत लोग इसी बात पर नहीं लेंगे कि अरे भैया हम मतलब तभी ले सकते हैं जब इसका कोई डीलर हो, या मतलब कोई रहे जो इसको तुरंत रिपेयर कर दे, या रहे कि रेंटल हाउस से हम तुरंत इसका बैकअप ले सकें। वैसा ना होने के केसेस में इनको बहुत ज़्यादा फीचर्स देना पड़ता है तभी जाके कोई रिस्क ले, और नई कंपनी के साथ हमें हमेशा दिक्कत होगा। तो इन्होंने Features में कोई कटौती नहीं किया, ये एकदम उल्टा चलता है कैनन का, एकदम उल्टा। कैनन हम हर फीचर हटा देंगे, आप भूखे रहिए, हम हर फीचर हटा देंगे, ये उल्टा चलता है। जैसे कि इसमें एक यूनिक फीचर है कि काफ़ी बार लोग रन एंड गन शूट कर रहे हैं और रन एंड गन चलते रह जाता है, मतलब छः सात घंटे तक का रन एंड गन होता है, कोई बैटरी उतना देर नहीं चलता है। तो इसमें वी माउंट पीछे बैटरी आपका लगता है जो कि डायरेक्ट लगता है, समझिए आपको रेड जैसा प्लेट खरीदने का जरूरत नहीं है, सीधे सीधे लगता है बम बम। लेकिन आपको उसको बदलने टाइम अगर शूट रोकना पड़ेगा कोई टेंशन नहीं, इसमें यूपीएस आप नीचे खरीद के लगा सकते हैं, और यूपीएस में जो बैटरी लगता है वो सोनी का नॉर्मल डिफॉल्ट बैटरी है, आप आराम से दो लगा के चला सकते हैं। मतलब आप camera रिकॉर्डिंग हो रहा है, ट्राइपॉड पे है या ग्लाइड पे है, आराम से camera काम कर रहा है, आपको लगा बैटरी लो हो रहा है, ठीक है बैटरी बदल दीजिए, ये यूपीएस उस दरमियान उसको पावर करता रहेगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मतलब ये सब छोटा छोटा चीज़ होता है जो आपका लाइफ आसान करता है, इसमें भर के दिया गया है। और प्लस इस camera को मतलब पहले से ही ऐसा बनाया जा रहा है कि आप इससे लाइव स्ट्रीमिंग डायरेक्टली कर सकते हैं। इसमें मतलब गीगाबाइट ईथरनेट का पोर्ट दिया हुआ है, आप आराम से निकाल के डायरेक्ट लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं। तो कॉन्सर्ट के केसेस में कई बार लाइव स्ट्रीमिंग के लिए लोग डिमांड करते हैं कि बम बम इमेज क्वालिटी दो, ये संभाल लेगा, कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि बाकी सारा camera ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकता, लेकिन बहुत लंबा रास्ता से जाना पड़ेगा, ये सीधे दे देता है। और इसमें जो वी माउंट बैटरी का ऑप्शन है उसके बावजूद भी इसमें सोनी का बैटरी भी लगता है, जो सोनी का बैटरी काफ़ी पॉपुलर है क्योंकि सोनी हैंडी कैम के ज़माने से बना रहा है, उसका बैटरी तो बहुत चलता है, वो भी लगा सकते हैं, कोई टेंशन नहीं। मतलब ये समझिए Features के मामले में आपको कोई भी डिस्कशन नहीं होने वाला। और एक बात होता है कि आप कहोगे इसमें तो स्क्रीन ही नहीं है, जो साइड में स्क्रीन दिया वो तो सिर्फ टेक्निकल डेटा के लिए, और मेन स्क्रीन कंपनी बेचती है जो कि काफ़ी बम बम हाई ब्राइटनेस रहता है। लेकिन मान लीजिए अगर आप नहीं खरीदना चाहते हैं तब आईफोन को इस्तेमाल कीजिए आराम से। ये एंड्रॉयड को बोल रहे हैं कि ऐप पे डेवलपमेंट चल रहा है तो एंड्रॉयड को थोड़ा दिन बाद आएगा, लेकिन आईफोन अगर आपके पास है आप आराम से इसमें यूएसबी प्लग लगा के सीधे लाइटनिंग लगा के सीधे से आपके पास एक अच्छा डिस्प्ले आ जाएगा, कोई टेंशन नहीं है। मतलब बहुत अच्छा यूज़फुल चीज़ है। और इसमें वाईफाई है ताकि वाईफाई से आप कंट्रोल कर सकें, ब्लूटूथ है ताकि ब्लूटूथ से कंट्रोल कर सकें, ईथरनेट है ईथरनेट से कंट्रोल कर सकें, आराम से एसडीआई आउटपुट है ताकि एसडीआई से कंट्रोल कर सकें। तो आप समझ सकते हैं इस camera में एक भी चीज़ ऐसा नहीं है, एक काम करते हैं ना ये फीचर हम हटा देते हैं, एक भी चीज़ वैसा नहीं है, हर चीज़ आपका लाइफ आसान बनने के लिए बनाया गया है। तो आपको इसको लेने के बाद कभी भी ऐसा नहीं होगा कि मेरा camera एज ए इक्विपमेंट लटका रहा है हमको, कभी ऐसा नहीं होने वाला। अब बात करते हैं इससे फ़र्क क्या पड़ता है, हम लोग को भविष्य में इससे क्या फ़र्क पड़ेगा। हिसाब ये समझिए कि मार्केट कंपटीशन जो है वो बहुत गर्म हो रहा है, यानी कि अभी जिस समय मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उससे कुछ साल पहले, यानी कि कहिए पाँच साल पहले आप चले जाते कि बोलते कि इस लेवल प्रो लेवल वीडियो camera इतने कम दाम में, यानी कि बारह हज़ार डॉलर, यानी कुछ लाख का समझ लीजिए, दस पंद्रह लाख के आसपास का होगा, तो दस पंद्रह लाख बहुत होता है ना।
दस पंद्रह लाख चिल्लड़ छुट्टा है, जिस camera पे आपका बाहुबली शूट होता है चिल्लड़ छुट्टा गिना जाता है ये सब camera, चिल्लड़ छुट्टा है लेके चलो हटो। तो उस लेवल का परफॉर्मेंस, मतलब क्या एग्जैक्टली उस लेवल का नहीं, लेकिन उसके बहुत नज़दीक चला जा रहा है। और इतना नज़दीक चला जा रहा है कि अगर आपका स्किल सेट है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, तो ये camera आपका चोक पॉइंट नहीं बनेगा। कई बार होता है कि camera अगर आप सस्ता रखते हैं, आप वो फील ही नहीं दे पा रहे कलर, मतलब जैसे मान लीजिए खासकर पे सबसे बड़ा अंतर आपको सस्ते camera और बड़े camera में यही आएगा कि बिट डेप्थ बहुत कम होता है। एट बिट का camera आप ले लेते हैं, आप कितनों मेहनत कर लें आप उसमें कभी फील दे ही नहीं पाएंगे जब तक वो कलर रिचनेस एकदम बहुत मेहनत करेंगे तो भी नहीं आएगा। टेन बिट, हाँ अब आपका कलर सांस ले पा रहा है। ट्वेल्व बिट बम बम हो जाएंगे। एच डी आर मास्टरिंग के लिए ट्वेल्व बिट का रिक्वायरमेंट होता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इस तरह का camera जो ट्वेल्व बिट में एट के में कंटिन्यूसली सिक्सटी फ्रेम पर सेकेंड दे दे, कोई और camera है ही नहीं जो इसके आधा दाम में भी वो कर सके। आधा दाम क्या, इस दाम से डबल में भी नहीं कर पाए, ट्रिपल क्वाड्रुपल जाना पड़ेगा तब जाके कर पाएगा। तो ये बहुत बड़ी बात है कि camera का इंडस्ट्री में मार्केट का दाम इतना कम्पिटिटिवली आ रहा है कि दाम घट रहा है। इसी के चलते इसी तरह के ये इकलौता नहीं था, मतलब Z CAM भी वैसे ही समझ लिया था, और ऐसे बहुत सारे और मैन्युफैक्चर कूद रहे हैं, जैसे कि सिग्मा भी कूद रही है कि हम भी अब camera बनाएंगे। तो बहुत सारी कंपनी जो मेहनत कर रही है, तो इसका देखा देखी बड़े मैन्युफैक्चरर्स जो है वो भी अब अपना फीचर सेट सुधारने लगे, वो भी अब ये कोशिश करें कि नहीं नहीं थोड़ा सा हम भी दाम सही बढ़ाते हैं। जैसे कुछ साल पहले आप बोलते हैं कि रेड का camera फर्स्ट हैंड छः हज़ार डॉलर के आसपास आएगा, लोग हंसते आप पे, लेकिन आज आ रहा है। तो वही समझिए कि प्रो लेवल वीडियो camera बहुत सस्ते दाम में अवेलेबल होने लगा है। और प्लस आपकी पाइपलाइन की मायने रखता है कि आप वीडियो शूट कर रहे हैं उसके बाद भी बहुत चीज़ करना होता है। वहीं पे मान लीजिए आपको कोई बोलता है ये camera थोड़ा महंगा है, दूसरा एक सस्ता camera सेम फीचर है, लेकिन उसमें आपको वीडियो ट्रांसकोड करना पड़ेगा, आप खरीद सकते हो। मान लीजिए आपके पास एग्जैक्टली उतना ही कम ही पैसा है तो ऑब्वियसली आप करोगे तो करोगे कि आपको समय खपाना पड़ेगा। लेकिन कोई भी प्रोडक्शन हाउस देखेगी वो बोले भैया ट्रांसकोडिंग एक एक्स्ट्रा स्टेप है, वो स्टेप के दरमियान मुझे बिजली देना पड़ता है कंप्यूटर का, कंप्यूटर फुल पावर पर खाएगा, तो वो निकालेंगे, बैकअप बनाएंगे, बैकअप बनाने के बाद ट्रांसकोडिंग करेंगे, ट्रांसकोडिंग को फिर हमको देना पड़ेगा एडिटर्स को। इतना सारे स्टेप्स हमको नहीं अफोर्ड कर सकते। camera थोड़ा महंगा हो जाए, ये स्टेप आसान हो जाए, बम बम। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि पाइपलाइन आपका कैसा है। बिना पाइपलाइन को समझे आप बड़ा वीडियो प्रोडक्शन हाउस नहीं चला पाएंगे, बहुत टाइम बर्बाद होगा। तो वही समझिए कि नया Exciting Features मार्केट में आ रहे हैं, कम दाम में आ रहा है, पाइपलाइन में इंप्रूवमेंट हो रही है, और ये सब कंपनी डबल स्पीड पे काम कर रही है, जिसके compare to Sony, compare to Canon, compare to Red, compare to Arri, वो लोग आराम से, हमारा नाम ही काफ़ी है। तो वो उस जगह पे आ, मतलब एक तौर से अलसिया रहे हैं। ये लोग अब एकदम पूरा फोर्स कर रहे हैं कि नहीं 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 आप अलसियाते रहो ना, आप अलसियाते रहो, हम कस्टमर्स को अपने से ले लेंगे। ये जैसे Kinefinity अब इतना बड़ा हो गया कि यूरोप में इनका खुद का सर्विस सेंटर बनाने लगे हैं, खुद से ये लोग रिपेयर करने की व्यवस्था कर रहे हैं। तो धीरे धीरे, पहले था कि Kinefinity के जो camera खरीदते थे उसे चाइना भेजना पड़ता था कुछ भी होने पे, अब वो सिस्टम को सुधार रहे हैं। और अब camera इतना मार्केट में आ चुका है, इतने लोग इस्तेमाल कर चुके हैं, लोग अब थोड़ा रिस्क ले रहे हैं। और जिसके पास इतना ही पैसा है कि वो रेड नहीं खरीद सकता तो, तो यही लेगा ही कि भैया रेड साठ हज़ार में दे रहा है और ये हमको बारह हज़ार में दे रहा है, तो हम बारह हज़ार ही लेंगे ना। जब हम अफोर्ड ही नहीं कर सकते साठ हज़ार तो इसको शिकायत करके करेंगे क्या। तो वही समझिए भविष्य हमारा काफ़ी अच्छा होने वाला है, काफ़ी हाई लेवल का प्रोफेशनल camera काफ़ी कम दाम पे आ रहा है, और कुछ साल के अंदर तो ये सब भी हम लोग के ऐसे दाम पे आ जाएगा शायद मैं भी अफोर्ड कर पाऊँ, कुछ साल लग जाएगा उसमें। लेकिन तो वही समझिए भविष्य हमारा बहुत इंटरेस्टिंग वाला है। ये इसीलिए मैं ज़्यादा एक्साइटेड इस बात पे नहीं हूँ कि ये camera है, मैं इस बात पे एक्साइटेड हूँ कि मार्केट के लिए क्या मतलब डिनोट करता है कि 2025 में पता नहीं कितने अच्छे अच्छे camera कितने कम दाम में अवेलेबल हो जाएगा। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन Kinefinity MAVO Edge के बारे में, 8K के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दें, दोस्तों या शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उसमें मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट की जवाब देने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, चैनल को मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।